Hello students, welcome back to my YouTube channel the knowledge nukkad. तो आज हम science की सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम Class 6 NCERT का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, that is components of food. तो इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, components of food में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे कि हम कौन-कौन से फूड कंज्यूम करते हैं और हम जो फूड कंज्यूम कर रहे हैं उसमें कौन-कौन से न्यूट्रिशंस प्रेजेंट हैं और न्यूट्रिशंस की हम पहचान कैसे करेंगे, उनके लिए कुछ टेस्ट यहाँ पे दिए हुए हैं वो हम करेंगे। एंड और इसमें हम करने वाले हैं Balanced diet, और Balanced diet अगर अपन नहीं लें तो हमको कौन-कौन सी डिजीज़ हो जाएंगी, कौन-कौन से विटामिन्स की डेफिशिएंसी हो जाएगी, वो सब हम इस चैप्टर में कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि जो हम मील लेते हैं उसमें हमारे कौन-कौन से आइटम्स प्रेजेंट हो सकते हैं। तो देखिए हमारी मील में क्या-क्या हो सकता है। चपाती हो सकती है, दाल हो सकती है, ब्रिंजल करी, ब्रिंजल करी सब्जी है, कुछ भी और सब्जी हो सकती है कोई भी दूसरी। दूसरी मील में क्या हो सकता है, rice, sambar, vegetable, lady finger, भिंडी, ये सब हम खा सकते हैं। और क्या खा सकते हैं, idli sambar, fish curry and vegetables. इसके अलावा भी बहुत टाइप की मील होती हैं, उनको भी हम खाने में ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। तो आपने देखा होगा कि हर एक स्टेट में अलग-अलग टाइप का खाना खाया जाता है। लाइक राजस्थान का फूड अलग टाइप का होता है, आंध्र प्रदेश का अलग टाइप का है, पंजाब का अलग टाइप का है, साउथ के जो फूड होते हैं वो अलग टाइप के होते हैं। लाइक पाव भाजी, अब पाव भाजी कहाँ का खाना है, महाराष्ट्र का खाना है। तो देखो यहाँ पे इस वाले एरिया में पाव भाजी ज़्यादा खाया जाता है। ऐसा नहीं है कि पाव भाजी सिर्फ महाराष्ट्र में ही खाया जाता है, पाव भाजी हर जगह खाया जाता है, लेकिन फेमस फूड महाराष्ट्र का है पाव भाजी। दाल बाटी कहाँ का फेमस फूड है, राजस्थान का। दाल राइस कहाँ का है, बिहार का। एंड इडली सांभर कहाँ का है, साउथ साइड का। जो साउथ में जो भी स्टेट है वो उसमें इडली सांभर ज़्यादा चलता है। डोसा, इडली सांभर, ये सब चीज़ें वहाँ पे ज़्यादा खाते हैं। तो ऐसे ही और भी स्टेट हैं, उनके भी अपने एक पर्टिकुलर फूड होते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये कुछ आपको एग्जाम्पल दिए हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पर अभी चैप्टर में एक एक्टिविटी दी हुई है जिसको हम पढ़ लेते हैं। That our meal usually have at least one item made of some kind of grain. जो हमारा जो मील होता है उसमें एक तो ग्रेन होता है, एक क्या होता है आइटम, ग्रेन का आइटम बना हुआ होगा, कोई भी ग्रेन हो सकता है, वो मक्का हो सकता है, राइस हो सकता है, वीट हो सकता है, बाजरा, जोवर, कोई भी ग्रेन हो सकता है। तो एक जो आइटम है वो तो ग्रेन का बना हुआ होता है। देखो आइटम ऑफ ग्रेन यहाँ पे लिखा हुआ है, तो एक आइटम ग्रेन का बना हुआ होगा। इसके अलावा और क्या हो सकता है, दूसरा आइटम क्या हो सकता है, किस चीज़ का बना हो सकता है, उसमें, उसमें दाल हो सकती है, कोई भी डिश ऑफ मीट हो सकती है एंड वेजिटेबल हो सकती है, किसी भी चीज़ की सब्जी वगैरह हम उसमें ले सकते हैं। तो ये हो गया हमारा वेजिटेबल, जैसे सरसों का साग, कुंदरू, ये सब चीज़ें हम अपने मील में इंक्लूड करते हैं। और इसके अलावा भी क्या हो सकता है, it may also include items like curd, butter milk and pickles. और क्या हो सकता है, कर्ड हो सकता है, बटर मिल्क हो सकता है, पिकल, घी, ये सब भी हम अपनी मील में इंक्लूड करते हैं।
Some examples of meals from different regions are given in this table. ये जो टेबल बनाई हुई है मैंने, इसमें कुछ स्टेट्स के मैंने यहाँ पे लिखी हूँ। जैसे पंजाब में मक्के की रोटी खाई जाती है, तो ग्रेन का हमने क्या बनाया, मक्के की रोटी बनाई। आइटम ऑफ दाल और मीट क्या बनाया, राजमा, किडनी बीन्स, वेजिटेबल, सरसों का साग एंड अदर में कर्ड और घी वो इंक्लूड कर सकते हैं। सेम एज आंध्र प्रदेश में क्या लेते हैं ग्रेन्स में, राइस, और मीट में और दाल में हम तुअर दाल एंड रसम, वेजिटेबल्स हमने कुंदरू। एक मील में ये हम सारी चीज़ें इंक्लूड करते हैं। Sometimes we may not really have all this variety in our meal. कभी कभी ऐसा होता है कि हम ये सारी मीलें अपने मील में इंक्लूड नहीं कर पाते हैं। इफ़ वी आर ट्रैवलिंग, जैसे हम ट्रैवलिंग कर रहे हैं, we may eat whatever is available on the way. रास्ते में हमको जो भी मिलता है हम उस चीज़ को खा लेते हैं। It may not be possible for some of us to eat such a variety of items most of the time. कई बार ऐसा होता है कि इतनी सारी चीज़ें हम हमारे मील में इंक्लूड नहीं कर पाते कि हम हमारे मील में मक्के की रोटी भी खा रहे हैं, राजमा भी खा रहे हैं, सरसों का साग भी खा रहे हैं और कर्ड और घी भी खा रहे हैं। ये सारी चीज़ें हो सकता है कभी-कभी अवेलेबल ना हो, तो हम कुछ, हम कम चीज़ें भी खा सकते हैं और इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा भी अपने मील में इंक्लूड कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि यही फिक्स है। Now next topic is what do different food items contain. जो हमारा फूड आइटम है उसमें जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट फूड आइटम्स हैं उनमें कौन-कौन से न्यूट्रिशंस पाए जाते हैं, अब हम ये यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं। We know that each dish is usually made up of one or more ingredients. हमको पता है कि एक जो डिश है वो एक से ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स से मिलके बनी होती है। Which we get from plants और एनिमल्स। और वो जो इंग्रेडिएंट है वो हमको कहाँ से मिलेंगे, या तो प्लांट से मिलेंगे या तो एनिमल से मिलेंगे। These ingredients contain some components that are needed by our body. ये इंग्रेडिएंट्स होते हैं, इनमें कुछ ऐसे कंपोनेंट होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं। मेन कंपोनेंट्स होते हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं। ये जो कंपोनेंट पाए जाते हैं, कुछ स्पेशल कंपोनेंट हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, न्यूट्रिएंट्स। कि हमारे जो फूड में न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल हैं कि नहीं है। हम कई बार बोलते हैं कि हम दाल खा रहे हैं, हम बोलते हैं कि दाल में कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स हैं, तो दाल एक न्यूट्रिएंट्स फूड है क्योंकि उसमें ज़्यादा क्या पाया जाता है, प्रोटीन। हमको पता है कि दाल में बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए हम दाल खाना प्रीफर करते हैं। करते हैं कि नहीं करते? या फिर हम कोई फ्रूट खा रहे हैं तो फ्रूट में फाइबर्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, तो हम फ्रूट कंज्यूम करते हैं। तो ये जो हमको ये सारी चीज़ें जो मिलती हैं, फ्रूट्स मिल रहा है या फिर हमको जो दालें मिल रही हैं, वो हमको किस चीज़ से मिल रहा है, या तो प्लांट से। जैसे हम दूध पीते हैं तो दूध में भी प्रोटीन होता है, तो वो भी हमको किससे मिलता है, एनिमल से मिलता है। तो जो भी हम फूड कंज्यूम करते हैं या जो भी फूड बनता है, जो डिश हमारी हम बनाते हैं, उसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं वो या तो प्लांट से मिलेंगे या तो एनिमल से मिलेंगे। और ये जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं इनके अंदर कुछ स्पेशल या कुछ ऐसे कंपोनेंट होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं, और इन्हीं कंपोनेंट्स को हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। ये जो कंपोनेंट पाए जाते हैं उन्हीं को हम न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं। The major nutrients in our food are named. Nutrients तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो मेन न्यूट्रिएंट्स जो हमारी बॉडी के लिए चाहिए होते हैं, जिनके बिना हमारा काम नहीं चल सकता, वो कौन-कौन से हैं, वो यहाँ पे दिए हुए हैं। वो है हमारा एक carbohydrates, protein, fats, vitamins and minerals. ये ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारी बॉडी के लिए असेंशियल हैं। अगर हम इन न्यूट्रिएंट्स को कंज्यूम नहीं करेंगे तो हमारी बॉडी के अंदर किसी भी चीज़ की डिफिशियंसी हो सकती है या फिर कोई डिजीज़ हो सकती है। तो वो कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी हैं, उनमें है, ध्यान से पढ़ना, कार्बोहाइड्रेट है, protein, fats, vitamins and minerals, ये न्यूट्रिएंट्स हैं। तो फाइव न्यूट्रिएंट्स ऐसे हैं जो हमारी बॉडी के लिए असेंशियल हैं। नेक्स्ट है अपना food contains dietary fibres and water which are also needed by our body. तो ऐसे फूड जिनके अंदर क्या होता है, डाइटरी फाइबर होता है और वाटर होता है, वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो डाइटरी फाइबर क्या होता है, डाइटरी फाइबर्स होते हैं जैसे हमारे वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो डाइटरी फाइबर में आती हैं। डाइटरी फाइबर जो है वो हमारी बॉडी का जो डाइजेशन सिस्टम है उसको हेल्दी रखता है, तो इसलिए हमारी बॉडी के लिए डाइटरी फाइबर्स भी बहुत ज़रूरी होते हैं। वाटर आपको पता ही है कि बिना वाटर के अपन ज़िंदा नहीं रह सकते हैं, we can't live without water, तो पानी भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो ये सब चीज़ें हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। Do all food contains all these nutrients? तो अब आपके दिमाग में क्या आएगा कि जितने भी सारे फूड हैं क्या उनके अंदर ये सारे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं? पाए तो सारे जाते हैं, ऑलमोस्ट एक फूड के अंदर फाइव टू सिक्स न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, लेकिन कंपेरेटिवली कौन सा ज़्यादा पाया जाता है वो हम यहाँ पे टेस्ट करेंगे। With some simple methods we can test whether cooked food और raw ingredient contains one or more of these nutrients. तो कुछ ऐसे सिंपल मेथड्स होते हैं जिनकी हेल्प से हम टेस्ट कर सकते हैं कि कुक्ड फूड में ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं या फिर रॉ इंग्रेडिएंट्स में ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं। The test for presence of carbohydrates, proteins and fats are simpler to do as compared to the test of other nutrients. तो कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट करना, प्रोटीन का एंड फैट का टेस्ट करना थोड़ा सिंपल होता है बजाय और किसी न्यूट्रिएंट्स के टेस्ट के। बाकी न्यूट्रिएंट्स का जो टेस्ट करना है वो थोड़ा डिफिकल्ट होता है, लेकिन ये तीन न्यूट्रिएंट्स ऐसे होते हैं जिनका टेस्ट हम इजीली कर सकते हैं। तो अब इन टेस्ट को करने के लिए कुछ सॉल्यूशंस की हमको ज़रूरत पड़ेगी, बिना सॉल्यूशंस के हम टेस्ट तो कैसे कर पाएंगे। तो इन टेस्ट को करने के लिए किस किस सॉल्यूशन की ज़रूरत पड़ती है। नंबर वन है सॉल्यूशंस ऑफ आयोडीन, Second, copper sulphate and caustic soda हमको चाहिए होगा। एंड और हमको क्या चाहिए होगा टेस्ट करने के लिए? You will also need a few test tubes, कुछ हमको टेस्ट ट्यूब्स चाहिए होंगे एंड अ ड्रॉपर, और एक ड्रॉपर चाहिए होगा। तो यहाँ पे मैंने ये एक टेबल बनाया हुआ है इन सॉल्यूशंस के लिए। For carrying out this test you will need some solutions like, हमको क्या-क्या चाहिए होगा वो मैंने आपको पहले भी बताया है, और मैं यहाँ पे अभी आपको बता रही हूँ कि यहाँ पे कौन सी चीज़ या कौन सा सॉल्यूशन कितनी क्वांटिटी में हमको लेना है। तो फर्स्ट है हमारा a dilute solution of iodine. Iodine का कैसा सॉल्यूशन चाहिए अपन को? डाइल्यूट। डाइल्यूट मतलब लिक्विड सॉल्यूशन चाहिए। Can be prepared by adding a few drops of tincture iodine. अब इस सॉल्यूशन को हम कैसे बना सकते हैं? हमको क्या करना है, थोड़ा सा टिंचर आयोडीन डालना है to a test half filled with water. तो हमको किसमें डालना है, ये टेस्ट ट्यूब में डालना है, जो कितनी भरी हुई होनी चाहिए, आधी भरी हुई होनी चाहिए, हाफ फिल्ड वाटर से वो भरी हुई होनी चाहिए। एक टेस्ट ट्यूब लेंगे, उसको हम आधा पानी से भर लेंगे, उसके अंदर क्या करेंगे, फ्यू ड्रॉप टिंचर आयोडीन की डालेंगे और वो हमारा बन जाएगा आयोडीन का डाइल्यूट सॉल्यूशन। तो एक तो हमको ये बनाना पड़ेगा पहला सॉल्यूशन। दूसरा जो सॉल्यूशन बनेगा वो कैसे, copper sulphate solution can be prepared by dissolving 2 grams of copper sulphate in 100 M L of water. अब कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, 100 एम एल हमको वाटर लेना है, उसके अंदर सिर्फ 2 ग्राम कॉपर सल्फेट मिलाना है और वो बन जाएगा कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन। नेक्स्ट सॉल्यूशन बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, 10 grams caustic soda dissolved in 100 ml of water makes the required solution of caustic soda. तो इसमें भी हम क्या करेंगे, 100 एम एल वाटर लेंगे, उसके अंदर 10 ग्राम कॉस्टिक सोडा ऐड करेंगे और हमारे पास कास्टिक सोडा का सॉल्यूशन तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से हमको ये तीन सॉल्यूशन बनाने हैं। हमको किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, सबसे पहले हमको आयोडीन के सॉल्यूशन की ज़रूरत पड़ेगी, सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट की ज़रूरत पड़ेगी एंड कास्टिक सोडा, और हमको टेस्ट ट्यूब और ड्रॉपर की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद इन सॉल्यूशंस को कैसे बनाना है वो यहाँ पे बताया हुआ है मैंने कि आपको किस तरह से ये सॉल्यूशंस बनाने हैं। उसके बाद में हम टेस्ट परफॉर्म करेंगे। तो फर्स्ट हम जो टेस्ट करेंगे वो है हमारा स्टार्च। स्टार्च यानी कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट हमको करना है। तो किसी भी रॉ इंग्रेडिएंट में स्टार्च प्रेजेंट है या नहीं, उस चीज़ का पता हम कैसे लगा सकते हैं। हमको क्या करना है, take a small quantity of food item. हमको एक फूड आइटम की स्मॉल क्वांटिटी लेनी है जो कैसा होना चाहिए, रॉ इंग्रेडिएंट होना चाहिए, यानी कि कच्चा होना चाहिए, ठीक है, पका हुआ नहीं, कच्चा होना चाहिए। Put 2 to 3 drops of dilute iodine solution. जो आयोडीन सॉल्यूशन हमने टिंचर आयोडीन का यूज करके जो बनाया था उसकी 2-3 ड्रॉप उस रॉ इंग्रेडिएंट पर डालनी है।
Observe if there is any change in the colour of the food item. और हमको थोड़ी देर तक ऑब्जर्व करना है कि क्या उस फूड आइटम का कलर चेंज हो रहा है। Did it turn blue black, क्या ये ब्लू और ब्लैक में थोड़ा टर्न हो रहा है, मतलब चेंज हो रहा है कलर। अगर हमको ऐसा लगे कि इसका कलर हल्का सा ब्लू और ब्लैक जैसा ब्लैकिश होता जा रहा है, तो फिर हमको क्या पता चलेगा कि ब्लू और ब्लैक कलर है जो ये इंडिकेट कर रहा है कि उस फूड आइटम के अंदर क्या है, स्टार्च प्रेजेंट है। तो देखिए मैंने यहाँ पे ये पिक आपको दिखाई है। इस फोटो में एक पटाटो है जिसके ऊपर हमने क्या डाला, आयोडीन का सॉल्यूशन डाला। आयोडीन का सॉल्यूशन डालने के बाद हमने ये ऑब्जर्व किया थोड़ी देर तक कि क्या इसमें ब्लू और ब्लैकिश कलर हो रहा है। तो ये देखो यहाँ पे ब्लू और ब्लैकिश कलर हुआ ये। तो इसका मतलब क्या हुआ, इस ब्लैक कलर का मतलब क्या है, इस ब्लैक कलर का मतलब है, ये जो ब्लैक कलर हो रहा है इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर स्टार्च अवेलेबल है। तो स्टार्च का टेस्ट करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक रॉ इंग्रेडिएंट लेना है, उसके अंदर आयोडीन सॉल्यूशन की टू टू थ्री ड्रॉप्स हमको डालनी है। उसके बाद हमको ऑब्जर्व करना है कि अगर उसका जो कलर है वो ब्लू और ब्लैक कलर में चेंज हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि that food item contains starch, मतलब उस फूड आइटम के अंदर स्टार्च की मात्रा प्रेजेंट है या जो न्यूट्रिएंट्स है स्टार्च वो उसके अंदर प्रेजेंट है। नेक्स्ट हमारा टेस्ट है प्रोटीन का, कि किसी भी फूड आइटम के अंदर या किसी भी रॉ इंग्रेडिएंट के अंदर प्रोटीन प्रेजेंट है या नहीं, इस चीज़ का पता हम कैसे करेंगे। तो इसका पता करने के लिए हमको क्या करना है, हमको एक स्मॉल क्वांटिटी लेनी है किसकी, फूड आइटम की। टेस्ट करने के लिए हमको फूड आइटम की स्मॉल क्वांटिटी लेनी पड़ेगी। If the food item you want to test is a solid, अगर आपके पास में कोई सॉलिड फूड इंग्रेडिएंट है और उसके अंदर आपको प्रोटीन की अवेलेबिलिटी टेस्ट करनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उसको उसका पेस्ट बनाना पड़ेगा या तो या तो उसको पाउडर फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा। एकदम सॉलिड फूड की हम में हम टेस्ट नहीं कर पाएंगे कि उसके अंदर प्रोटीन प्रेजेंट है या नहीं। तो हमको क्या करना पड़ेगा, अगर सॉलिड फूड है तो, तो हमको उसको पहले या तो पेस्ट बनाना पड़ेगा या तो उसका पाउडर बनाना पड़ेगा। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको उसको ग्राइंड करना पड़ेगा और मैश करना पड़ेगा in a small quantity of the food items. Put some of this in a clean test tube. अब हमको एक क्लीन टेस्ट ट्यूब में कुछ मात्रा इसकी डालनी है। Add ten drops of water, उसके अंदर कितना पानी डालना है, ओनली टेन ड्रॉप वाटर डालना है to it and shake the test tube. और क्या करना है फिर, उस टेस्ट ट्यूब को सेक करना है, मतलब हिलाना है। नाउ यूजिंग अ ड्रॉपर, अब ड्रॉपर की हेल्प से add two drops of solution of copper sulphate. हमको सिर्फ two drop of copper solution की डालनी है। कितनी डालनी है, टू ड्रॉप्स डालनी है, किसकी, कॉपर सल्फेट की। And ten drop of solution of caustic soda, और क्या डालना है उसमें, कॉस्टिक सोडा डालना है। To the test tube shake well.
और फिर उसको अच्छे से शेक करना है। And let the test tube stand for a minute, और फिर कुछ देर के लिए उसको छोड़ देना है। ठीक है, तो आपको क्या देखोगे आप उसमें कुछ देर बाद में क्या देखोगे? What do you see, what do you see? Did the contents of the test tube turn violet? जो हमने टेस्ट ट्यूब में जो फूड आइटम डाला, उसके बाद हमने पानी डाला, उसके बाद में हमने copper sulphate and caustic soda डाला और उसको थोड़ी देर हिला के और हमने उसको रख दिया, तो थोड़ी देर में उसका जो कलर है वो कैसा हो जाएगा? वॉयलेट हो जाएगा। अगर वॉयलेट हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि उसमें प्रोटीन प्रेजेंट है, और अगर वॉयलेट नहीं हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि उसके अंदर प्रोटीन प्रेजेंट नहीं है। तो इस तरह से हम कई सारे फूड आइटम्स को चेक कर सकते हैं कि उनके अंदर प्रोटीन प्रेजेंट है या नहीं है। तो मैं आपको एक बार फिर से इसका रिवाइज करवा देती हूँ कि हम प्रोटीन का टेस्ट कैसे करेंगे। तो प्रोटीन का टेस्ट करने के लिए हमको फूड आइटम की थोड़ी सी क्वांटिटी चाहिए होगी। अगर आपके पास में फूड आइटम सॉलिड है तो उसको पहले मैश करना पड़ेगा, उसकी पाउडर फॉर्म बनानी पड़ेगी। उसके बाद में हमें क्या करना है, एक क्लीन टेस्ट ट्यूब लेना है। उस टेस्ट उस टेस्ट ट्यूब के अंदर हमको जो पाउडर बनाया है या हमारे पास जो फूड आइटम अवेलेबल है उसकी थोड़ी सी क्वांटिटी उसमें डालनी है। उसके बाद में हम टेन ड्रॉप्स वाटर उसके अंदर डालेंगे और उसको थोड़ा सा सेक करेंगे। सेक करने के बाद में हमको क्या करना है, उसके अंदर कॉपर सल्फेट की टू ड्रॉप्स डालनी है और टेन ड्रॉप्स हमको कॉस्टिक सोडा की डालनी है। कितनी ड्रॉप डालनी है? Two drop copper sulphate and ten drop of caustic soda. उसके बाद में टेस्ट ट्यूब को वापस से हमें सेक करना है। उसके बाद क्या करेंगे, उस टेस्ट ट्यूब को थोड़ी देर के लिए रख देंगे। उसके बाद में हमको क्या पता चलेगा कि अगर उस टेस्ट ट्यूब में जो हमने डाला सॉल्यूशन उसका अगर कलर वॉयलेट हो जाता है तो इसका मतलब ये होता है कि उसके अंदर प्रोटीन प्रेजेंट है। अगर कलर उसका वॉयलेट नहीं होता है तो इसका मतलब ये होता है कि उसके अंदर प्रोटीन प्रेजेंट नहीं है। जैसे यहाँ पे मैंने ये टेस्ट ट्यूब लिया हुआ है, इसके अंदर आप देख रहे हैं कि ये वॉयलेट कलर है, तो इसका मतलब कुछ हमने इसके अंदर डाला, उसके अंदर हमने सॉल्यूशंस डाले, थोड़ी देर के लिए इसको रखा, उसके बाद में इसका कलर हो गया वॉयलेट। और वॉयलेट कलर का मतलब क्या है कि इसके अंदर प्रोटीन जो है वो प्रेजेंस है, प्रोटीन प्रेजेंट है इसके अंदर। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट टेस्ट है फैट्स, कि किसी फूड में, किसी रॉ इंग्रेडिएंट में फैट अवेलेबल है या नहीं है, उस चीज़ को हम किस तरह से टेस्ट करेंगे। तो फैट्स को टेस्ट करने के लिए क्या करना पड़ता है, सबसे पहले take a small quantity of food item. किसी भी फूड आइटम की हमको स्मॉल क्वांटिटी लेनी है। जिस भी फूड आइटम में हमको फैट की अवेलेबिलिटी चेक करनी है, उसकी हम एक स्मॉल क्वांटिटी लेंगे। उसके बाद में हम क्या करेंगे, उसको रैप इट कर देंगे। रैप इट मतलब लपेट देंगे। अ पीस ऑफ पेपर, एक पेपर लेंगे और उसमें हम उसको लपेट देंगे एंड क्रश इट, और उसको क्या कर देंगे, हल्का सा क्रश कर देंगे। Take care that the paper does not tear. हमको ये ध्यान रखना है कि उसको क्रश इतना ही करना है कि हमारा जो पेपर है वो फटे ना, टीयर ना हो। अगर पेपर टीयर हो जाएगा तो हमको पता नहीं चलेगा, अगर पेपर ही फट गया तो पता कैसे चलेगा कि फैट है या नहीं है। तो हमको बहुत सावधानी से, वेरी केयरफुली हमको वो क्रश करना है। अब हम क्या करेंगे, now straighten the paper and observe it carefully. हमने क्रश किया, हमने एक फूड आइटम लिया, उसकी थोड़ी क्वांटिटी ली, उसको हमने एक पेपर पे रैप कर दिया और हमने उसको क्रश किया। क्रश करने के बाद हमको उस पेपर को सीधा कर देना है एंड ऑब्जर्व करना है उसको। Does it have an oily patch, क्या उस पर ऑयली पैच बना है, क्या उस पेपर पे एक ऑयली पैच मतलब एक धब्बा, ऑयल का एक धब्बा बन गया है। Hold the paper against light, उस पेपर को हम लाइट के सामने होल्ड करके देखेंगे। फिर are you able to see the light faintly, क्या आपको उस पैच में से लाइट दिखाई दे रही है? थ्रू दिस पैच, क्या उस पैच में से आपको लाइट दिखाई दे रही है? An oily patch on paper shows that the food items contains fat. अगर हमको वो लाइट उसमें से दिखाई दे रही है तो इसका मतलब ये है कि उस फूड आइटम के अंदर फैट प्रेजेंट है। उस फूड आइटम के अंदर क्या प्रेजेंट है? फैट प्रेजेंट है। द food items में समटाइम्स कंटेन अ लिटिल वाटर. अब कभी-कभी हो सकता है कि किसी फूड आइटम में थोड़ा बहुत वाटर हो, तो जब, जब हम उसको क्रश करेंगे पेपर पर तो हल्का सा वाटर भी उसमें आ जाएगा। तो फिर हमको क्या करना है, therefore after you have rubbed an item on paper, तो हमको आइटम को रब करने के बाद में let the paper dry for a while, थोड़ी देर के लिए हमको उसको ड्राई होने के लिए रख देना है, क्योंकि अगर उसमें वाटर आ गया, उस ऑयली पैच के ऊपर वाटर भी आ गया, तो हमको वो लाइट है वो फेंटली दिखाई नहीं देगी और हमको नहीं पता चलेगा कि इसमें फैट प्रेजेंट है या नहीं है। तो हमको क्या करना है, उसको थोड़ी देर के लिए ड्राई होने के लिए रख देना है। If there were any water that may have come from food, it would dry up after some time. अगर कुछ वाटर उसमें फूड में था और वो उस पेपर पे आ गया है तो हम उसको जब ड्राई होने के लिए रखेंगे तो वो थोड़े टाइम में ड्राई हो जाएगा, यानी सूख जाएगा, पानी उसमें से सूख जाएगा। इफ़ नो ऑयली पैच, अगर कोई भी ऑयली पैच उसमें नहीं बना है पेपर पे, अगर कोई भी ऑयली पैच नहीं बना है तो हम क्या मान लेंगे कि उस फूड के अंदर फैट कंटेन नहीं है। यानी तो इस तरह से हम पता करते हैं कि किसी भी फूड आइटम के अंदर फैट प्रेजेंट है या नहीं है। तो मैं आपको एक बार फिर से इसका ओवरव्यू दे देती हूँ कि हम फैट की प्रेजेंस को कैसे टेस्ट करते हैं। तो हमको क्या करना है, एक स्मॉल क्वांटिटी ऑफ फूड लेना है, उसके बाद हमको रैप इट कर देना है एक पीस ऑफ पेपर में। उसके बाद हमको उस पेपर को क्रश करना है। क्रश हमको केयरफुली करना है, बहुत हार्डली उसको, बहुत हार्ड उसको क्रश नहीं करना जिससे कि वो पेपर फट जाए, हमको फाड़ना नहीं है। उसके बाद में हमको उस पेपर को सीधा कर देना है और ऑब्जर्व करेंगे केयरफुली कि उस पर एक ऑयली पैच बना है या नहीं बना है। अगर उसके ऊपर एक ऑयली पैच बना है तो हम क्या करेंगे, उस पीस ऑफ पेपर को लाइट के सामने रखेंगे और देखेंगे कि उसके अंदर से लाइट हमको दिखाई दे रही है या नहीं दे रही है। Any oil patch on paper shows that the food item contains fat. अगर कोई भी ऑयली पैच उस पर बना हुआ है और उसमें से हमको फेंटी लाइट दिखाई दे रही है तो इसका मतलब यह है कि उसके अंदर फैट प्रेजेंट है। उसके बाद में अगर, अगर ऐसा होता है कि जो हमने फूड आइटम लिया है उसमें थोड़ा पानी है तो हम पहले उस पानी को ड्राई करेंगे, उसके बाद में उसको लाइट के अगेंस्ट में रखेंगे और फिर देखेंगे कि ऑयली पैच से लाइट दिखाई दे रही है या नहीं दे रही है। अगर लाइट हमको दिखाई नहीं दे रही है तो इसका मतलब यह है कि उसके अंदर फैट प्रेजेंट नहीं है, और अगर हमको लाइट फेंटली दिखाई दे रही है तो इसका मतलब यह है कि उसके अंदर फैट प्रेजेंट है। तो ये होता है हमारा फैट का टेस्ट कि हम किसी भी फूड आइटम के अंदर फैट को टेस्ट कैसे करते हैं। तो अभी यहाँ पे एक टेबल दी हुई है जिसमें हमने कुछ फूड आइटम्स लिखे हैं, उसमें हमको बताना है ये हमारे फूड आइटम है, उसमें हमको बताना है कि इसके अंदर स्टार्च प्रेजेंट है, किसके अंदर प्रोटीन है और किसके अंदर फैट प्रेजेंट है। तो नंबर वन है हमारा रॉ पोटैटो। रॉ पोटैटो के अंदर स्टार्च प्रेजेंट होता है। ऐसा नहीं है कि प्रोटीन और फैट बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं होते, वो भी होते हैं, लेकिन वो बहुत कम क्वांटिटी में होते हैं, इसलिए हम उनको इंक्लूड नहीं करेंगे। एक फूड आइटम के अंदर कई सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि पोटैटो के अंदर सिर्फ स्टार्च प्रेजेंट है। ओके, मिल्क, मिल्क के अंदर प्रोटीन ज़्यादा होता है तो हमने प्रोटीन ले लिया। ग्राउंड नट में फैट ज़्यादा होता है। अनकुक्ड राइस में स्टार्च होता है, कुक्ड राइस में भी स्टार्च होता है। ड्राई कोकोनट में फैट होता है। अनकुक्ड तुअर दाल जो कि पाउडर फॉर्म में है उसमें प्रोटीन पाया जाता है। कुक्ड दाल में भी प्रोटीन पाया जाता है। A slice of any vegetable में, वेजिटेबल मतलब पोटैटो में स्टार्च पाया जाता है। स्टार्च किसमें पाया जाता है? पोटैटो में। A slice of any fruit, fruit के अंदर क्या पाया जाता है? ना तो स्टार्च पाया जाता है, ना प्रोटीन पाया जाता है और ना फैट पाया जाता है, क्योंकि फ्रूट और ये वे-, वेजिटेबल जो है वो डाइटरी फाइबर हैं। डाइटरी फाइबर मतलब ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को हेल्दी रखने के लिए हम इनको खाते हैं या कंज्यूम करते हैं।
नेक्स्ट है हमारा बॉयल्ड एग। बॉयल्ड एग में क्या पाया जाता है? प्रोटीन पाया जाता है। तो किस फूड में प्रोटीन है, किसमें स्टार्च है, किसमें फैट है, वो हमने यहाँ पे टेबल से जान लिया है। तो किस फूड में प्रोटीन है, किसमें स्टार्च है, किसमें फैट है, तो वो इस टेबल में मैंने यहाँ पे आपको बता दिया गया है। तो कुछ और भी एग्जाम्पल्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल हमने लिए हैं। नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वो है हमारा what do various nutrients do for our body. जो हम न्यूट्रिएंट्स, अब हमने इतनी देर से हम इन न्यूट्रिएंट्स को टेस्ट कर रहे थे भाई कि किस फूड में कौन सा न्यूट्रिएंट्स होता है। तो अब हम पढ़ेंगे कि ये जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमारी बॉडी के लिए क्यों ज़रूरी होते हैं। तो देखिए, कार्बोहाइड्रेट्स मेनली प्रोवाइड एनर्जी। जो कार्बोहाइड्रेट हैं, किसी भी फूड में कार्बोहाइड्रेट का होना क्यों ज़रूरी है? ज़रूरी इसलिए है क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो है उससे हमें क्या मिलता है? उससे हमें एनर्जी मिलती है। क्या मिलती है हमारी बॉडी के लिए? एनर्जी। जब हम कोई काम करते हैं, हमको कुछ भी काम करना है तो हमको एनर्जी की नीड होगी। हम स्टडी करते हैं, जैसे हमें स्टडी के लिए भी ऐसा नहीं है कि एनर्जी की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम बैठे रहते हैं, हम कोई हार्ड वर्क नहीं करते तो हमको एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती है। स्टडी करते हैं उसके लिए भी एनर्जी की नीड होती है। आप, आपने कभी-कभी देखा होगा कि जब, जब हम स्टडी कर रहे होते हैं तो हमको भूख बहुत ज़्यादा लगती है और जल्दी जल्दी भूख लगने लगती है। तो वो इसीलिए होता है क्योंकि हमारे पढ़ाई करने में भी एनर्जी खर्च होती है। Carbohydrate mainly provide energy to our body. जो कार्बोहाइड्रेट है वो हमारी बॉडी के लिए एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। क्या प्रोवाइड करते हैं स्टूडेंट्स? एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। Fats also give us energy. जो फैट्स होते हैं वो भी हमें एनर्जी देते हैं। In fact fats give much more energy as compare to the same amount of carbohydrate. अगर हमने सेम अमाउंट का कार्बोहाइड्रेट कंज्यूम किया है और सेम अमाउंट का ही हमने फैट कंज्यूम किया है तो हमको फैट से ज़्यादा एनर्जी मिलेगी बजाय कार्बोहाइड्रेट के। Food containing fats and carbohydrates are also called energy giving food. Jin food से हमें क्या मिलता है? कार्बोहाइड्रेट मिलता है और फैट मिलते हैं, ऐसे फूड्स को हम एनर्जी गिविंग फूड्स कहते हैं। तो इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी? What are the energy giving foods? That is food containing fats and carbohydrates are called energy giving foods. तो जिन फूड के अंदर फैट और कार्बोहाइड्रेट कंटेन होता है वो जो फूड होते हैं वो एनर्जी गिविंग फूड्स होते हैं। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे हमने दिए हुए हैं कार्बोहाइड्रेट्स के। देखिए कौन कौन से एग्जाम्पल हैं। स्वीट पोटैटो, स्वीट पोटैटो के अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है। नेक्स्ट है हमारा शुगर केन, शुगर केन के अंदर भी कार्बोहाइड्रेट होता है। वीट के अंदर भी कार्बोहाइड्रेट होता है। राइस है, बाजरा हो गया, ये हो गया हमारा मेज़ हो गया, और वाटरमेलन, मेलन में वाटरमेलन, मस्क मेलन।
मैंगो हो गया, ये जो फूड हैं उनके अंदर क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट की प्रेजेंस ज़्यादा होती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन फूड्स के अंदर सिर्फ कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट सिर्फ कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है, और भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, लेकिन कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होता है। इनको जब हम कंज्यूम करते हैं तो हमें थोड़ी एनर्जी ज़्यादा मिलती है। सम सोर्सेज ऑफ फैट। अब फैट के अभी मैंने यहाँ पे आपको कार्बोहाइड्रेट के कुछ सोर्स बताए हैं। कौन कौन से हैं? Mango, maize, watermelon, sweet potato, wheat, bajra, rice, sugar cane, ये सब क्या हैं? कार्बोहाइड्रेट के सोर्सेज हैं। नेक्स्ट है सम सोर्स ऑफ फैट्स। अब फैट्स के भी तो कुछ सोर्स होंगे, तो इसमें दो टाइप के होते हैं। एक होता है प्लांट बेस्ड फैट्स, जो फैट हमें प्लांट से मिलता है, जैसे कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल में फैट होता है जो प्लांट से मिलता है, कोकोनट ट्री से। सोयाबीन ऑयल सोयाबीन के पेड़ से मिलता है। तिल, तिल का जो ट्री होता है उसे coconut, ground nuts and nuts, ये है हमारे प्लांट सोर्सेज ऑफ फैट, यानी ये जो फैट है हमको प्लांट से मिलते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे सोर्सेस हैं जो हमें प्लांट से मिलते हैं, जिनसे हमें फैट मिलता है। नेक्स्ट है एनिमल सोर्सेज ऑफ फैट। जो फैट हमें एनिमल से मिलते हैं वो है हमारा घी, milk, butter, cream, egg, fish and meat. ये सब हमें किससे मिलते हैं? एनिमल से मिलते हैं। नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे अभी? प्रोटीन्स, कि हमारी बॉडी में प्रोटीन्स की नीड क्यों होती है, हमारे लिए प्रोटीन इतना ज़रूरी क्यों होता है बॉडी के लिए। तो proteins are needed for the growth and repair of our body. तो देखिए जो कार्बोहाइड्रेट और फैट थे वो तो हमें क्या दे रहे थे? एनर्जी दे रहे थे, दे रहे थे कि नहीं दे रहे थे? अब एनर्जी से ही तो काम नहीं चलेगा, हमारी बॉडी को ग्रो होना भी तो ज़रूरी है। जैसे हम छोटे बच्चे हैं तो बच्चे से हमको बड़ा होना भी ज़रूरी है। अब बच्चा कुछ खाएगा तो उसको एनर्जी तो मिल जाएगी खेलने के लिए, लेकिन अगर वो प्रोटीन नहीं लेगा तो वो ग्रो कैसे करेगा? तो प्रोटीन की ज़रूरत किस लिए होती है? हमारी बॉडी को ग्रो करने के लिए। जैसे हम बढ़ते हैं तो उसके लिए हमको प्रोटीन की नीड होती है। तो growth and repair of our body, हमारी बॉडी को रिपेयर और ग्रोथ करने के लिए या ग्रो करने के लिए किसकी नीड होती है? प्रोटीन की नीड होती है। Foods protein are often called body building foods. इनको हम क्या बोलते हैं? जिन फूड में प्रोटीन प्रेजेंस होता है ऐसे फूड को हम बोलते हैं बॉडी बिल्डिंग फूड, क्योंकि ऐसे फूड से हमारी बॉडी ग्रो करती है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं। नंबर वन है plant based protein. Number one है क्या? Plant based protein. Plant based protein कौन कौन से हैं? हमको ग्राम यानी चने से बहुत ज़्यादा प्रोटीन मिलता है, मूंग दाल है, सोयाबीन, पीस। यहाँ पे ये जो कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं इनसे हमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन मिलती है। ये प्लांट बेस्ड प्रोटीन है। अब एनिमल बेस्ड प्रोटीन कौन कौन से हैं? मीट से हमें बहुत प्रोटीन मिलता है, fish, egg, milk and paneer, इन सबसे हमें काफ़ी प्रोटीन मिलता है। ये कुछ एग्जाम्पल हैं, इसके अलावा और भी एग्जाम्पल्स हैं।
नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि विटामिन्स। अब विटामिन्स हमारी बॉडी के लिए क्यों ज़रूरी हैं? हमने भाई पढ़ा कि कार्बोहाइड्रेट हमें एनर्जी देते हैं, फैट्स जो हम लेते हैं तो वो भी हमें एनर्जी देते हैं, हम कोई काम करते हैं तो एनर्जी की ज़रूरत होती है, तो हमको फैट्स और कार्बोहाइड्रेट लेना ही पड़ेगा। अगर हम नहीं लेंगे तो हम एकदम डल हो जाएंगे, हम कोई काम नहीं कर पाएंगे, तो वो हमारे लिए ज़रूरी हो गए। अब हमने लिया प्रोटीन, कि प्रोटीन भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्रोटीन ग्रो करने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हमें हमारी बॉडी को ग्रो करना है तो हमको प्रोटीन लेना पड़ेगा। और नेक्स्ट हमारा टॉपिक है दैट विटामिन्स। अब भाई हमें विटामिन की ज़रूरत क्यों पड़ती है, तो यहाँ हम पढ़ लेते हैं कि विटामिन हमें बॉडी के लिए क्यों ज़रूरी है। Vitamins help in protecting our body against diseases. जो हमारी डिजीजेज होती हैं, जो हमें बीमारियां होती हैं, उनसे हमारे हेल्प करता है कि भाई हमें कोई बीमारी ना हो, उन बीमारियों से बचाने के लिए हमको विटामिन की ज़रूरत होती है। किसकी ज़रूरत होती है स्टूडेंट्स? विटामिन्स की ज़रूरत होती है। Vitamins also help in keeping our eyes, bones, teeth and gums healthy. जो हमारी आईज़ हैं, हमारी बोन्स हैं, टीथ्स हैं एंड हमारे जो गम्स हैं, उनको हेल्दी रखने के लिए vitamin is very useful. Vitamins are of different kinds known by different names. अब विटामिन के बहुत सारे टाइप्स हैं कि और उनके नेम्स भी डिफरेंट डिफरेंट हैं। Some of these are here, like कुछ होते हैं जैसे विटामिन ए है, vitamin C, vitamin D, vitamin K and vitamin E and vitamin B भी होता है। विटामिन बी मैं यहाँ पे लिखना भूल गई हूँ, तो ये होते हैं हमारे विटामिन बी, यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। तो कुछ हमारी विटामिन कौन कौन सी हैं? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E and vitamin K. There is also a group of vitamin called vitamin B complex. Vitamin B में बहुत सारे विटामिन बी होते हैं। विटामिन बी वन होता है, विटामिन बी टू होता है, विटामिन बी सिक्स होता है, विटामिन बी ट्वेल्व होता है, कई सारे विटामिन बी में होते हैं। Our body needs all type of vitamins in small quantities. भले ही थोड़ी ही क्वांटिटी में हम विटामिन्स को लें, लेकिन हमारी बॉडी के लिए विटामिन्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। विटामिन ए का क्या काम है student? Vitamin A keeps skin and eyes healthy. जो विटामिन ए है वो हमारी स्किन को और आईज़ को क्या रखता है? हेल्दी रखता है। तो हमको विटामिन ए रिच फूड खाने चाहिए। विटामिन सी क्या करता है? Vitamin C help body to fight against many disease. बहुत सारी बीमारियों से लड़ने में हमारी हेल्प करता है कौन? Vitamin C. Vitamin D क्या करता है? Vitamin D helps our body to use calcium for bones and teeth. जो हमारी बोन्स और टीथ हैं उनको स्ट्रॉन्ग बनाने में विटामिन डी हेल्प करता है। तो यहाँ पे कुछ सोर्सेज हैं जिनसे हमें vitamin A, B, C and D मिलते हैं, तो वो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। जैसे some sources of vitamin A. Vitamin A किस किस में होता है? पपाया में होता है, कैरेट में, मैंगो में, मिल्क, फिश ऑयल, इन सब में क्या पाया जाता है? विटामिन ए पाया जाता है।
नेक्स्ट हम पढ़ेंगे विटामिन बी किसमें होता है। विटामिन बी होता है rice, wheat, meat, broccoli, spinach, इन सब में विटामिन बी होता है। विटामिन सी किस किसमें पाया जाता है? Green chilli, tomato, orange, lemon etcetera. ये विटामिन सी के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। Vitamin D butter, milk, meat, fish, egg and sunlight. Sunlight से हमें बहुत ज़्यादा विटामिन मिलता है। जो मॉर्निंग की सनलाइट होती है उसमें हमें हमेशा सनबाथ लेना चाहिए, जिससे हमारी बोन्स होते हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं। नेक्स्ट है हमारा minerals. Minerals are needed by our body in small amount. Minerals की हमारी बॉडी को कम मात्रा में ज़रूरत पड़ती है, लेकिन पड़ती ज़रूर है, थोड़ा ही चाहिए, लेकिन मिनरल बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। Each one is essential for proper growth of our body. हमारी बॉडी की प्रॉपर ग्रोथ के लिए और हमारी गुड हेल्थ को मेंटेन रखने के लिए हमें मिनरल्स की नीड होती है। तो मिनरल्स हमें किस किस से मिलते हैं? जिंजर, सॉल्ट, क्रेप्स, इनसे हमें क्या मिलता है? आयोडीन मिलता है। सम सोर्सेज ऑफ फॉस्फोरस किससे मिलता है? Milk, banana, green chilli and wheat, इन सबसे हमें फॉस्फोरस मिलता है। तो ये हमारे आयोडीन और फॉस्फोरस क्या हैं? मिनरल्स हैं, जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। क्यों ज़रूरी हैं? क्योंकि हमारी बॉडी की प्रॉपर ग्रोथ के लिए और हमारी हेल्थ को मेंटेन करने के लिए मिनरल्स भी ज़रूरी होते हैं। नेक्स्ट है some sources of iron. Iron की से spinach, meat, apple and broccoli, इनमें आयरन पाया जाता है। कैल्शियम, मिल्क एंड एग में कैल्शियम पाया जाता है। अब हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट है हमारा most of food items usually है मोर देन वन न्यूट्रिएंट्स। जो ज़्यादातर फूड होते हैं उनमें एक से ज़्यादा न्यूट्रिएंट पाया जाता है। However in a given raw material, जो रॉ मटेरियल होता है one particular nutrient may be present in much larger quantity. जो हर एक फूड ऐसा होता है जिसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, लेकिन एक न्यूट्रिएंट ऐसा होता है जो उसमें ज़्यादा क्वांटिटी में पाया जाता है, जो उसमें लार्जर क्वांटिटी में पाया जाता है। For example rice has more carbohydrate. जैसे राइस है उसमें और भी न्यूट्रिएंट्स हैं, राइस में प्रोटीन भी होता है, राइस में फैट भी होता है, और भी न्यूट्रिएंट होते हैं, लेकिन उसमें कार्बोहाइड्रेट की जो मात्रा है वो ज़्यादा होती है। तो rice has more carbohydrates than other nutrients. दूसरे न्यूट्रिएंट की तुलना में राइस में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा पाया जाता है। Thus we say that rice is a carbohydrate rich source of food. तो इसलिए हम राइस को कैसा फूड बोलेंगे? Carbohydrate rich source of food, यानी कार्बोहाइड्रेट उसमें ज़्यादा पाया जाता है। Besides these nutrients our body needs dietary fibre. इन न्यूट्रिएंट्स के अलावा हमारी बॉडी को डाइटरी फाइबर की भी ज़रूरत होती है और वाटर की ज़रूरत होती है।
Dietary fibres are also known as roughage, जिनकी रफेज होती है। रफेज मतलब जिनकी जो सरफेस है वो रफ होती है। इस तरह के जो फूड आइटम्स होते हैं, जैसे ब्रेड हो गया, एक डाइटरी फाइबर है। जैसे हमारी वेजिटेबल्स होती हैं वो भी डाइटरी फाइबर्स हैं। फ्रूट्स हैं वो भी डाइटरी फाइबर्स हैं। डाइटरी फाइबर्स हमारे बॉडी के लिए क्यों ज़रूरी है ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ताकि हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको ये हेल्दी रखते हैं। Roughage is mainly provided by plant products in our foods. हमारे जो फूड में जो प्लांट प्रोडक्ट हैं उनसे हमें ज़्यादातर डाइटरी फाइबर मिलता है। Whole grains and pulses, potatoes, fresh fresh fruits and vegetables are main source of roughage. Roughage के जो मेन सोर्सेज हैं वो कौन कौन से हैं, या डाइटरी फाइबर के जो मेन सोर्सेज हैं वो कौन कौन से हैं? होल ग्रेन्स, होल ग्रेन्स हैं, पल्सेज हैं, potato, fresh fruits and vegetables. Roughage does not provide any nutrient to our body. Roughage हमारी बॉडी को कोई भी न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं करता है। रफेज सिर्फ हमारी बॉडी को, हमारी जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको हेल्दी रखता है। But is an essential component of our body and add to its bulk. जो रफेज है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही असेंशियल कंपोनेंट है। भले ही न्यूट्रिएंट हमको नहीं मिलता इससे, लेकिन हमारी बॉडी के लिए एक असेंशियल कंपोनेंट है क्या? रफेज या फिर डाइटरी फाइबर। और इसको हमें ज़्यादा मात्रा में खाना चाहिए। हम हमेशा बोलते हैं कि हमको सब्जियाँ ज़्यादा खानी चाहिए, फ्रूट्स ज़्यादा खाने चाहिए, पल्सेस ज़्यादा खानी चाहिए। तो हम क्यों बोलते हैं ये सब चीज़ें? ताकि हमें रफेज ज़्यादा मिले, ताकि हमें डाइटरी फाइबर उससे ज़्यादा मिले, जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को हेल्दी रखे। This helps our body get rid of undigested food. जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है उससे छुटकारा दिलाने में, गेट रिड ऑफ होता है छुटकारा दिलाना उसको, तो अनडाइजेस्टेड फूड से छुटकारा दिलाने में ये हमारी हेल्प करता है हमारी बॉडी में। इसलिए हमको डाइटरी फाइबर हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है हमारा importance of water for our body. हमारी बॉडी के लिए वाटर की क्या इंपॉर्टेंस है? भाई हमारी बॉडी के लिए वाटर क्यों चाहिए होता है? Water helps our body to absorb nutrients. जो हम न्यूट्रिएंट्स खाते हैं हमारे फूड में, जो हम न्यूट्रिएंट्स लेते हैं उनको एब्जॉर्ब करने के लिए हमको वाटर की ज़रूरत होती है। It also helps in throwing out, throwing out यानी बाहर निकालने में, सम वेस्ट मतलब कुछ वेस्ट को, from body as urine and sweat sweat यानी हमारी बॉडी से कुछ वेस्ट होते हैं, वेस्ट होते हैं उनको निकालने में हमारा जो वाटर है वो हेल्प करता है। या यूरिन के थ्रू निकालते हैं या फिर हम पसीना जो हमें स्वेट आता है उसके थ्रू हमारी बॉडी से जो वेस्टेज चीज़ें होती हैं वो निकल जाती हैं। Normally we get most of the water that our body needs from the liquid we drink. जो भी लिक्विड ड्रिंक हम पीते हैं उससे हमें क्या मिलता है? वाटर मिलता है। एज वाटर, वाटर हम पीते हैं, मिल्क एंड टी, इनसे हमें वाटर मिलता है। In addition we add water to most cooked food. जब हम फूड कुक करते हैं तो उसमें भी हम वाटर डालते हैं। Let's see if there is any other source which provides water to our body. तो अब हम देखते हैं कि क्या कोई दूसरा सोर्स भी है जो हमारी बॉडी को वाटर प्रोवाइड करवाता है। तो अभी हमको एक एक्टिविटी करनी है जिसमें हमको पता करना है कि किसी फूड आइटम के अंदर पानी है या नहीं, यानी वाटर उसके अंदर प्रेजेंट है या नहीं। तो आपको क्या करना है, एक टमाटो लेना है या फिर कोई भी फ्रूट ले सकते हैं, लाइक लेमन हमने ले लिया। अब इसको स्मॉल स्मॉल पीसेज में कट करना है। क्या करना है, स्मॉल पीसेज में कट करना है। तो आप क्या देखेंगे कि आपके जो हैंड हैं वो वेट हो जाते हैं, यानी गीले हो जाते हैं। Do carefully observe whenever and fruits are being cutting. जब भी हम किसी फ्रूट को कट करते हैं या फिर उसको पील करते हैं, यानी छीलते हैं या ग्रेट करते हैं या फिर मैश करते हैं एट योर होम, तो जब भी हम किसी फ्रूट को या किसी भी वेजिटेबल को कट करते हैं या फिर पील करते हैं या ग्रेट करते हैं या मैश करते हैं तो क्या होता है कि अपने जो हैंड है वो वेट हो जाते हैं, यानी गीले हो जाते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि उस पर्टिकुलर फ्रूट या वेजिटेबल के अंदर पानी अवेलेबल है, वाटर अवेलेबल है। Do you find any fresh vegetables और fruits that do not contain some amount of water? क्या आपने कभी ऐसे कोई फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को देखा है जिसके अंदर पानी नहीं हो? तो ऑलमोस्ट सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर वाटर अवेलेबल होता है। We see that many foods materials themselves contain water. हम देखते हैं कि बहुत सारे फूड्स होते हैं या फूड मटेरियल होते हैं जो वाटर जिनके अंदर होता है। To some extent our body needs are met by this water. तो इससे क्या होता है कि हमारी जो बॉडी है उसको वाटर की जो नीड पड़ती है वो इससे पूरी हो जाती है। Apart from this we also add water while cooking many food items. इसके अलावा हमको पानी जो है, वाटर है, कहाँ से मिलता है? जब हम कुकिंग करते हैं तो जब हम कोई फूड आइटम कुक कर रहे हैं तो उसके अंदर भी हम पानी डालते हैं, हम वाटर उसमें ऐड करते हैं तो उससे भी हमें वाटर मिलता है। हमें फूड से, वेजिटेबल से वाटर मिलता है और नॉर्मल जो हमारा वाटर होता है उससे तो हमें मिलता ही है। जैसे जूस वगैरह हम पीते हैं उनसे भी हमें वाटर हमारी बॉडी को मिलता है। जैसे स्पाइनच जो आपने पालक होता है उसके अंदर पानी होता है, एप्पल के अंदर, watermelon, musk melon, orange etcetera, ये सब कुछ एग्जाम्पल है जिन-, जिनके अंदर पानी प्रेजेंट होता है और काफ़ी अमाउंट में पानी इनके अंदर प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है हमारा Balanced diet. अब हमने क्या-क्या पढ़ लिया कि हम क्या-क्या फूड कंज्यूम कर रहे हैं, फिर हमने पढ़ा कि जो हम फूड कंज्यूम कर रहे हैं उसके अंदर कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जिनकी हमारी बॉडी को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। फिर हमने पढ़ा कि जो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं उनको हम टेस्ट कैसे करते हैं कि किसी फूड आइटम में वो वाला पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट है या नहीं है। अब ये सब भी हो गया। अब उसके बाद में हमने पढ़ा कि वाटर की हमारी बॉडी को नीड क्यों होती है। जो वाटर होता है वो हमारी बॉडी में क्या काम करता है कि हमने जो फूड कंज्यूम किया है उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनको हमारी बॉडी ईजिली एब्जॉर्ब कर पाए, यानी उन सारी चीज़ों को अच्छे से पचा पाए, हम अच्छे से उन चीज़ों को डाइजेस्ट कर पाएँ। इसलिए हमारी बॉडी के अंदर वाटर का होना बहुत ज़रूरी है। अगर वाटर नहीं होगा, या आपने कभी देखा होगा कि हम जब पानी नहीं पीते हैं तो हमें कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो जाती है या फिर हमें गैस की प्रॉब्लम हो जाती है। वो तो वो इसलिए होती है कि क्योंकि हम वाटर कंज्यूम कम कर रहे हैं। जब हम ज़्यादा वाटर कंज्यूम करते हैं तो हम जितना ज़्यादा वाटर कंज्यूम करेंगे उतना हमारी बॉडी के लिए अच्छा रहेगा। नेक्स्ट है हमारा Balanced diet. जब हम कोई भी मील ले रहे हैं या फिर हम ब्रेकफास्ट कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो उसमें Balanced diet होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि हम किसी भी टाइम पे कुछ भी खा रहे हैं, ऐसा नहीं खाना है। हमको एक टाइम पे एक पर्टिकुलर चीज़ ही खानी चाहिए। ऐसा नहीं कि हम कभी भी हम बर्गर खा रहे हैं, पिज़्ज़ा खा रहे हैं, हम कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, तो ये हमारी Balanced diet में नहीं आता है। तो Balanced diet हमारी बॉडी के लिए क्यों ज़रूरी है, तो वो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, ताकि हमें विटामिन्स की कमी ना हो और कोई डिजीज़ हमें ना हो। तो Balanced diet में क्या है हमारा, the food we normally eat in a day is our diet. Diet क्या होती है, पहली बात तो जो डाइट होती है वो ये होता है कि जो भी फूड हम नॉर्मली कंज्यूम कर रहे हैं पूरे दिन में वो हमारी डाइट में इंक्लूड होता है। डाइट क्यों ज़रूरी है? For growth and maintenance of good health. हम डाइट क्यों करते हैं, यानी अच्छी डाइट हम क्यों लेते हैं, ताकि हमारी ग्रोथ अच्छे से हो और हमारी जो हेल्थ है वो सही बनी रहे, हमें कोई डिजीज़ ना हो। Our diet should have all the nutrients that our body needs. तो हम जो भी खा रहे हैं वो ऐसे फूड हमको खाने हैं कि उनके अंदर जो हमारी बॉडी को जिन न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है वो हमें उस डाइट से मिल जाए इन राइट क्वांटिटीज और सही मात्रा में। हमें जैसे हमें प्रोटीन चाहिए होता है तो प्रोटीन हमको जिन फूड्स में प्रोटीन है ऐसे फूड्स हमको खाने हैं। जैसे कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी के लिए एसेंशियल होता है तो जिन फूड में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा पाया जाता है ऐसे फूड हमको खाने हैं। तो इस तरह से हमारी डाइट को हमें बैलेंस करना है। ऐसा नहीं है कि हमको कुछ भी खा लेना है कि ठीक है हमको एनर्जी ही तो चाहिए कुछ भी खा लो, ऐसा नहीं होता है। हमेशा Balanced diet हमको फॉलो करनी चाहिए। Not too much of one and not too little of the other. ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि एक ही टाइप का न्यूट्रिएंट्स हम ले रहे हैं। जैसे किसी फूड में प्रोटीन ज़्यादा है तो हम सिर्फ पूरे दिन में प्रोटीन प्रोटीन ही खा रहे हैं, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। मतलब बैलेंस्ड होना चाहिए। जितना हम प्रोटीन ले रहे हैं, जितनी बॉडी को नीड है प्रोटीन की उतनी ही हमें प्रोटीन लेनी है। जितनी नीड हमको कार्बोहाइड्रेट की है उतनी हमें कार्बोहाइड्रेट भी लेनी है। ऐसा नहीं है कि पूरे दिन में सिर्फ प्रोटीन प्रोटीन खा रहे हैं या फिर कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं, प्रोटीन हम नहीं ले रहे हैं, तो वो डाइट फिर हमारी अनबैलेंस हो जाती है। तो हमको ऐसी डाइट लेनी है जिनके अंदर जो हमारी बॉडी को न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है वो सारे प्रेजेंट रहें, ठीक है। The diet should also contain a good amount of roughage and water. हमारी जो बॉडी है उसके लिए और किसकी ज़रूरत होती है? पानी की, यानी वाटर की, और good amount of roughage. Roughage यानी डाइटरी फाइबर भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है और पानी भी बहुत ज़रूरी होता है। तो हमें डाइटरी फाइबर जिन फूड्स में होता है वो भी हमें ठीक मात्रा में लेने चाहिए, यानी गुड अमाउंट में हमें कंज्यूम करने चाहिए। Such a diet is called balance diet. और इस तरह की डाइट को हम क्या बोलते हैं? Balanced diet बोलते हैं। तो बैलेंस डाइट में क्या क्या हो गया हमारा कि जो न्यूट्रिएंट्स हमें चाहिए होते हैं हमारी बॉडी के लिए वो सारे न्यूट्रिएंट्स जो भी हम कंज्यूम कर रहे हैं, जो, जो भी हम डाइट ले रहे हैं उसके अंदर प्रेजेंट होने चाहिए। और क्या होना चाहिए? गुड अमाउंट में रफेज होना चाहिए और वाटर हमको अच्छी मात्रा में यानी गुड अमाउंट में कंज्यूम करना चाहिए। तो ऐसी डाइट होती है हमारी बैलेंस डाइट, इसको हम बोलते हैं। Pulses, groundnut, soybean, sprouted seeds, moong and Bengal gram. Fermented food, a combination of flours, banana, spinach, sattu, jaggery, available vegetables and other such foods provide many nutrients. तो हम हमारी डाइट में इन सब चीज़ों को इंक्लूड कर सकते हैं जिनसे हमें हमारी बॉडी के लिए जिन न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है, जिन रफेज की ज़रूरत है, डाइटरी फाइबर्स की ज़रूरत है, तो वो हमें इन सबसे हमको मिल लेता है। कोई किस किस से मिलता है? पल्सेज यानी हमारी जो दालें होती हैं, ग्राउंड नट यानी मूंगफली से, soybean, sprouted seeds. Sprouted seeds क्या होता है कि रात को हमको पानी में हमने उनको भिगो के रख दिया और सुबह में हमने एक कपड़े में बांध के रख दिया, उसके बाद में एक आफ्टर ट्वेंटी फोर आवर हम देखेंगे कि वो स्प्राउट फॉर्म में आ जाते हैं, तो वो होते हैं हमारे sprouted seeds. Fermented food, a combination of flours, मतलब फ्लोर्स का कॉम्बिनेशन, जैसे हमें बाजरा, ज्वार, गेहूँ, मक्के, इन सबको तीनों को मिला के हमने कोई आटा बना लिया, उसकी हम रोटियाँ खा रहे हैं, चपाती खा रहे हैं, तो वो होता है हमारा combination of flours. Banana, spinach, palak, sattu, jaggery, available vegetable जो भी अवेलेबल है वो हम कंज्यूम कर सकते हैं। And other such foods provide many nutrients, और इन सब में काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स हमें मिल जाते हैं जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं। Eating the right kind of food is not enough. सिर्फ राइट काइंड ऑफ फूड लेना ही एनफ नहीं होता है। It should also be cooked properly, ये अच्छे से पका हुआ भी होना चाहिए। अब क्या हुआ, हमने, हमने बैलेंस डाइट तो ले ली, हमने बैलेंस डाइट में हमने ये सारी चीज़ें देख ली कि पल्सेज लेना चाहिए, ग्राउंडनट लेना चाहिए, सोयाबीन लेना चाहिए, स्प्राउटेड सीड्स, लेकिन कुछ, कुछ फूड्स ऐसे होते हैं जिनको हम डायरेक्टली कंज्यूम कर लेते हैं, उनसे हमें काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। और कुछ फूड आइटम्स ऐसे होते हैं जिनको कुक करना बहुत ज़रूरी होता है, जिनको कुक किए बिना अगर हम कंज्यूम करेंगे तो वो हमारे लिए हेल्दी नहीं रहेंगे बल्कि और अनहेल्दी हो जाएंगे। तो हमको अच्छे से उनको कुक करना है और हमको उन्हें अच्छे से कुक करना, ऐसा नहीं है कि हमने आधा कच्चा रखा आधा पका रखा, इस तरह से भी कुक नहीं करना। प्रॉपरली कुक्ड फूड होना चाहिए so that its nutrients are not lost, जिससे कि इसके न्यूट्रिएंट्स हैं वो लॉस्ट ना हो। If the vegetable and fruits are washed after cutting और पीलिंग देम, अगर हमने किसी वेजिटेबल को काट दिया है, किसी फ्रूट को काट दिया और उसके बाद हम उसको वॉश कर रहे हैं, तो इससे क्या होगा कि उसमें जो विटामिन्स हैं वो निकल जाते हैं। मतलब पूरी तरह से तो नहीं निकलते हैं लेकिन विटामिन्स उसमें कम हो जाते हैं। तो ये थी हमारी Balanced Diet। और क्या होता है इसमें, the skin of many vegetables and fruits contain vitamins and minerals. तो देखो, एक तो हमें फ्रूट्स को काट के और वेजिटेबल्स को भी कट करके वॉश नहीं करना चाहिए। कट करने से पहले हमें उनको वॉश कर लेना चाहिए। उस एक क्या होता है कि किसी किसी फ्रूट्स की और किसी किसी वेजिटेबल में उनकी जो स्किन होती है, जब हम पील कर देते हैं उसको, तब भी उसमें से क्या होता है, मिनरल्स चले जाते हैं। तो skin of many vegetables and fruits contain vitamins and minerals. तो हमें कोई कोई फ्रूट्स और वेजिटेबल डायरेक्ट कंज्यूम करना चाहिए, ना कि उसको पील करके। अगर हम पील करके करेंगे तो उसके जो छिलके में जो विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं वो तो चले जाएंगे। तो इस वजह से हमको डायरेक्ट उनको खाना चाहिए। Similarly repeated washing of rice and pulses, जो राइस और पल्स को हम बार बार धोते हैं, हमको जैसे राइस बनाना है तो उनको दो तीन बार हम उसको वॉश कर रहे हैं, तो हम जितनी बार उसको वॉश करेंगे उतना ही उसके न्यूट्रिएंट्स है वो बाहर निकल जाएंगे। May remove some vitamins and minerals present in them, तो उसमें जो मिनरल्स और विटामिन्स प्रेजेंट होते हैं वो निकल जाते हैं। We all know that cooking improves the taste of food. हम जानते हैं कि जो कुकिंग करके जब हम फूड को खाते हैं तो वो ज़्यादा टेस्टी लगता है बजाय रॉ मटेरियल के। And make it easier to digest, और इसको क्या होता है, डाइजेस्ट करना भी ईजी रहता है। At the same time cooking also result in the loss of certain nutrients. ऐसा नहीं है कि कुकिंग करने से हमारे न्यूट्रिएंट्स लॉस्ट नहीं होते हैं। कुछ फूड आइटम्स ऐसे होते हैं जिनके न्यूट्रिएंट्स लॉस्ट नहीं होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनके कुकिंग करने पर न्यूट्रिएंट्स लॉस्ट हो जाते हैं। Many useful proteins and considerable amount of mineral are lost if excess water is used during cooking and it's then thrown away. जब हम कुकिंग करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि उसमें जो प्रोटीन्स होते हैं और मिनरल्स होते हैं वो निकल जाते हैं, लॉस्ट हो जाते हैं अगर हमने उसमें एक्सेस वाटर का यूज़ किया है तो। Vitamin C gets easily destroyed by heating during cooking. Vitamin C जो है वो भी डिस्ट्रॉय हो जाता है जब हम कुकिंग करते हैं। तो ये थी हमारी Balanced Diet की Balanced Diet हमको किस तरह से लेनी चाहिए। अगर हम Balanced Diet लेंगे तो वो हमारी बॉडी को हेल्दी रखेगा।
तो यहाँ पे आपको एक ये पहेली दी हुई है। इस पहेली में है wonders whether animal food also consists of these different components and do they also need a balanced diet. तो इसमें लिखा हुआ है कि जो एनिमल होते हैं क्या उनको भी न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है और क्या उनके लिए भी बैलेंस डाइट ज़रूरी है। तो यस, तो इसका आंसर है यस, जो एनिमल होते हैं उनको भी बैलेंस डाइट की ज़रूरत पड़ती है और उनका जो फूड होता है उसमें भी न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होते हैं। Our next topic is deficiency diseases. अब क्या होगा कि अगर हमने बैलेंस डाइट ली है तो हमको कोई डेफिशिएंसी नहीं होगी, किसी विटामिन की कमी नहीं होगी। अगर हम बैलेंस डाइट नहीं लेते हैं तो हमें विटामिन्स की कमियां हो सकती हैं। डेफिशिएंसी डिजीजेस में क्या पढ़ेंगे हम? If a person does not get enough protein in his her food for a long time, he she is likely to have stunned growth. उसकी जो ग्रोथ है वो रुक जाएगी अगर हम बैलेंस डाइट नहीं ले रहे हैं, हम ऐसी डाइट ले रहे हैं जिसके अंदर प्रोटीन नहीं है। कैसी डाइट ले रहे हैं जिसके अंदर प्रोटीन नहीं है, तो क्या होगा, उसकी जो ग्रोथ है वो रुक जाएगी, क्योंकि प्रोटीन क्या करता है, प्रोटीन हमारे ग्रोथ में हेल्प करता है। स्वेलिंग ऑफ फेस, फेस पर स्वेलिंग आ जाएगी। डिसकलरेशन ऑफ हेयर, जो हेयर है उनका कलर चला जाएगा। कलर चला मतलब अगर तुम्हारे बाल ब्लैक हैं तो वाइट हो जाएंगे। स्किन डिजीजेज हो जाएंगी एंड डायरिया हो जाएगा। तो अगर हम प्रोटीन रिच फूड नहीं कंज्यूम कर रहे हैं, ज़्यादा टाइम तक नहीं कर रहे हैं, जैसे एक दो दिन हमने नहीं किया प्रोटीन रिच फूड तो वो चल जाता है, चलो महीने तक भी नहीं किया तो भी चल जाता है, लेकिन हमारे साथ ऐसा हो रहा है कि हमने एक साल तक हमने प्रोटीन रिच फूड खाया ही नहीं है, तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि जब हम लंबे टाइम तक प्रोटीन रिच फूड नहीं खाएंगे तो हमारी जो ग्रोथ है वो रुक जाएगी, हमारे फेस पे स्वेलिंग आ जाएगी, हेयर का हमारा कलर ख़राब हो जाएगा, स्किन डिजीजेज हो जाएंगी और डायरिया हो जाएगा। If the diet is deficient in both carbohydrates and protein, अगर हम ऐसी डाइट ले रहे हैं जिसके अंदर किसकी कमी है, कार्बोहाइड्रेट की और प्रोटीन्स की कमी है, for long period of time, लंबे समय तक हम कार्बोहाइड्रेट नहीं ले रहे हैं, प्रोटीन्स नहीं ले रहे हैं, तो क्या होगा, उससे हमारी ग्रोथ है वो कंप्लीटली रुक जाएगी। हो सकता है कि हम ग्रो करना स्टॉप कर दें। ये कभी-कभी आपने देखा होगा कि किसी-किसी की हाइट कम रह जाती है। हाइट क्यों कम रह जाती है? क्योंकि वो जो फूड कंज्यूम करता है उसमें कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन नहीं होते हैं, तो इस वजह से उसकी ग्रोथ रुक जाती है। Such a person becomes very lean and thin and so weak that he she may not even to able to move. अब अगर किसी पर्सन की डाइट में क्या नहीं है, कार्बोहाइड्रेट नहीं है, प्रोटीन नहीं है, तो क्या होगा, वो वीक हो जाएगा, कमज़ोर पड़ जाएगा, और वह इतना कमज़ोर पड़ जाएगा कि वो चल भी नहीं सकता है। Even may not even be able to move, वह चल भी नहीं सकता, इतना ज़्यादा पतला वो हो जाएगा और इतना ज़्यादा वीक हो जाएगा।
नेक्स्ट है deficiency of different vitamins and minerals may also result in certain diseases disorders. तो अगर हमें किसी विटामिन या मिनरल की कमी हो जाती है तो उससे क्या हो जाता है, हमें डिजीजेज हो जाती हैं और डिसऑर्डर हमारी बॉडी में हो सकता है कोई डिसऑर्डर हो जाए। All deficiency diseases can be prevented by taking a balance diet. तो ये सारी डिजीजेज हैं उनको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, बैलेंस डाइट से प्रिवेंट कर सकते हैं। अगर हम बैलेंस डाइट ले रहे हैं, हम ऐसी डाइट ले रहे हैं जिसके अंदर हमारी बॉडी को जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं ग्रोथ करने के लिए, अगर वो हमको मिल रहे हैं तो हमें कोई डिजीज़ नहीं होगी, कोई डिसऑर्डर नहीं होगा। और अगर हमारी बॉडी में पर्याप्त मात्रा में क्या-क्या है, डाइटरी फाइबर है, वाटर है, न्यूट्रिएंट्स हैं, विटामिन्स हम ले रहे हैं, मतलब ऐसे फूड हम ले रहे हैं जिनके अंदर विटामिन्स हैं, तो हमारी बॉडी के अंदर कोई भी बीमारी यानी कोई भी डिजीज़ नहीं होगी। तो ये जो बैलेंस डाइट है वो क्या करता है, हमारी बॉडी में डिजीज़ को प्रिवेंट करता है। नेक्स्ट है कि कौन-कौन सी विटामिन्स होती हैं और उन विटामिन्स की कमी से कौन-कौन सी बीमारी हमें होती है। नंबर वन है विटामिन ए। विटामिन ए की कमी से क्या होता है, लॉस ऑफ विजन, मतलब हमें दिखना कम हो जाता है। पुअर विजन, सिम्टम्स क्या हैं इसके, poor vision, loss of vision in darkness, मतलब जब, जब नाइट हो जाती है तो हमें कम दिखना शुरू हो जाएगा। Sometimes complete loss of vision, और कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर ज़्यादा विटामिन ए की कमी हो गई तो हमें बिल्कुल दिखना बंद हो जाता है, मतलब हम अंधे हो जाते हैं। Vitamin B one, vitamin B one की कमी से जो डिजीज और डिसऑर्डर होता है वो है बेरी बेरी। इसका मतलब होता है कि वीक मसल्स, हमारी जो मसल्स हैं वो वीक हो जाएंगी, and very little energy to work, और काम करने के लिए बहुत कम एनर्जी हमारे अंदर रहेगी। विटामिन सी, विटामिन सी की कमी से जो डेफिशिएंसी डिजीज़ होती है वो है स्कर्वी। स्कर्वी का मतलब है ब्लीडिंग गम्स, यानी हमारे दांतों से ब्लड निकलना शुरू हो जाता है। Wounds take longer time to heal, और जो वुंड्स होते हैं, जो हमारे कुछ घाव हो गया है, जैसे कुछ फोड़ा फुंसी कुछ हो, हो जाते हैं, उनको हील करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। विटामिन डी की कमी से कौन सी डिजीज़ होती है, रिकेट्स। इसका मतलब है कि bones become soft and bent, जो हमारी बोन्स हैं वो क्या हो जाती हैं, सॉफ्ट हो जाती हैं और बेंट हो जाती हैं। कैल्शियम, कैल्शियम की कमी से क्या होगा, बोन एंड टीथ डिके, हमारे बोन और टीथ का झड़ना शुरू हो जाएगा, मतलब डिके होना शुरू हो जाएगा। इससे क्या होता है, weak bones and tooth decay होता है। आयोडीन की कमी से क्या होता है, गोइटर। गोइटर क्या होता है, glands in the neck appear swollen, जो हमारी नेक में जो ग्लैंड होती है उस पर स्वेलिंग आना स्टार्ट हो जाती है। मेंटल डिसेबिलिटी इन चिल्ड्रन, और जो चिल्ड्रन होते हैं, बच्चे होते हैं, उनमें मेंटल डिसेबिलिटी हो जाती है। किसकी कमी से, आयोडीन की कमी से। तो हमें कैल्शियम, आयोडीन और आयरन ये सब लेना भी बहुत ज़रूरी है। आयरन की कमी से क्या होगा, एनीमिया। एनीमिया क्या होता है, मतलब वीकनेस। वीकनेस अगर आपको फील हो रही है बहुत ज़्यादा तो इसका मतलब ये होता है कि आपको एनीमिया है। तो ये था हमारा chapter 1, that is components of food. तो इसमें हम हमारे सारे टॉपिक्स कवर कर चुके हैं।
अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thank you so much.